Hello everyone, this is Madan Mohan Tiwari and you're watching your channel financial pandit. एक नए वीडियो के साथ मैं फिर आया हूं। देखो दोस्तों, अब टाइम आ गया है, ऐसा सिचुएशन है कि आपको अपने इमरजेंसी फंड्स के लिए पैसे की रिक्वायरमेंट कर देनी चाहिए। अभी जो MUTUAL FUND में गिरावट है, स्टॉक्स में गिरावट है, सेंसेक्स और निफ्टी में गिरावट है, बहुत ही ज़्यादा गिरावट है। मैं आगे आपको ये भी बता दूं कि मार्केट में और ज़्यादा गिरावट होगा, भारी गिरावट देखने को मिलेगा। मार्केट में भारी गिरावट होगा, हो सकता है कि सेंसेक्स बीस हज़ार तक पहुंच जाए और वहां पे आप हो सकता है कुछ ट्रेड कर सकते हो। लेकिन अभी मैं आपको कोई राय नहीं दूंगा कि MUTUAL FUND में इन्वेस्ट करो। अभी कोई न्यू इन्वेस्टर है तो थोड़ा दूरी बना के रखो, आप लमसम ना करो। एसआईपी के साथ जो ऑलरेडी आपका एसआईपी चल रहा है उसको कंटिन्यू रखो और न्यू इन्वेस्टमेंट कोई अभी ना करो, क्योंकि मार्केट में भारी गिरावट है और भी ज़्यादा गिरावट होगा। कई लोग ये बोलते हैं कि गिरते हुए मार्केट में इन्वेस्टमेंट तो स्टार्ट कर देना चाहिए, लेकिन मैं नहीं चाहता कि कोई भी इन्वेस्टर का एक से दो परसेंट भी नुकसान हो। यहाँ पे गिरते हुए मार्केट में भी अगर आप इन्वेस्ट करते हुए तो कुछ ना कुछ नुकसान तो होगा ही होगा। अगर मार्केट जब स्टेबल हो जाएगी, जब मार्केट वहाँ से नीचे जाने का कम चांस होगा, हमें बहुत सारे ऐसे न्यूज़ फंडामेंटल और जो टेक्निकल जो है स्ट्रांग नॉलेज मिलने लगेगी, तो हम बात करेंगे कि हाँ यहाँ से इन्वेस्टमेंट सही करना चाहिए, यहाँ से इन्वेस्टमेंट स्टार्ट करना चाहिए। आप एसआईपी जो ऑलरेडी आपका चल रहा है उसको कंटिन्यू रखना है, लेकिन कोई न्यू इन्वेस्टमेंट नहीं करना है पर्टिकुलर MUTUAL FUND पे, कोई भी स्टॉक्स पे। आज मैं ये भी बताऊंगा कि अपने जो पैसे हैं उसको कहाँ इन्वेस्ट करो जो कि आपको कुछ ना कुछ रिटर्न देते जाए। यहाँ पे जो सिचुएशन है अभी बहुत बुरा हाल है, तो ऐसे टाइम में आपका पैसा कहाँ लगेगा जहाँ आपको रिटर्न मिलेगा। देखो निफ्टी की बात करें तो ऑलमोस्ट तीस से चालीस परसेंट का गिरावट है। आप निफ्टी में कुछ एक महीनों में तीस से चालीस परसेंट का गिरावट देखे हो, लेकिन कई ऐसे MUTUAL FUND हैं जिसमें गिरावट कम है, जिसमें कहें तो बीस से बाईस परसेंट का गिरावट है। देखो मैं सबसे पहले बता देता हूं कि ये जो मैं वीडियो बना रहा हूं इसके बेसिस पे आप इन्वेस्टमेंट मत करना। पर्टिकुलर जो MUTUAL FUND के बारे में बोलूँगा उसके MUTUAL FUND के बारे में कोई इन्वेस्टमेंट मत करना। लेकिन जो अभी मैं आपको इन्वेस्टमेंट करने के लिए जो मैं फंड बताऊंगा, जो स्पेशली फंड बताऊंगा, उसमें आप इन्वेस्ट कर सकते हो। लेकिन जो अभी मैं बात करूंगा इसमें कोई MUTUAL FUND में आप इन्वेस्ट मत करना, नहीं करना। देखो ऐसे ऐसे MUTUAL FUND हैं जिसमें गिरावट कम है। देखो बुरे समय में निफ्टी में तीस से चालीस परसेंट का गिरावट है, लेकिन ऐसे कौन-कौन से MUTUAL FUND हैं जिसमें काफ़ी कम गिरावट देखने को मिला है। देखो सबसे पहले अगर हम बात कर ले तो यहाँ पे Aditya Birla Sun Life manufacturing equity fund की बात करें, जो इसमें गिरावट है सिर्फ बाईस परसेंट का गिरावट देखा गया है। निफ्टी में पैंतीस से चालीस परसेंट का गिरावट है, लेकिन इसमें सिर्फ बाईस परसेंट का गिरावट है। वहीं एक्सिस मल्टी कैप फंड की बात करें, 22% का ऑलमोस्ट कहें तो इसमें भी गिरावट देखने को मिला है। यूटीआई एमएनसी फंड की बात करें तो इसमें 21% का ऑलमोस्ट गिरावट देखने को मिला है, जबकि आप जानते हो कि निफ्टी में 35 से ऑलमोस्ट 30 से 40% का गिरावट है। वहीं पे एक्सिस मीट के फंड की बात करें ऑलमोस्ट कहें तो 21% का गिरावट इसमें देखा गया है। ICICI Prudential focus equity fund की बात करें, इसमें भी 21% का गिरावट देखा गया है। लेकिन मैं आपको ये नहीं बोल रहा हूँ कि कम गिरावट वाले MUTUAL FUND में आप इन्वेस्ट करो। मैं आपको यहाँ राय नहीं दूंगा कि कोई भी नए इन्वेस्टर हैं तो किसी भी MUTUAL FUND में इन्वेस्ट करें, क्योंकि गिरावट अभी बहुत होना बाकी है। अभी तो कुछ दूर ही चले हैं, अभी बहुत ज़्यादा गिरावट देखने को मिलेंगे, तो आपको संभल के रहना है। बहुत ऐसे आप वीडियो देख रहे होगे कि अब यहाँ से पैसा लगाओ, लमसम में लगाओ, आप पैसा बनाओ। देखो अभी मार्केट में और ज़्यादा गिरावट होगा और मैं आपको बताऊंगा कि उस समय आप उस समय रिटर्न ले सकते हो, उस समय आप इन्वेस्टमेंट स्टार्ट कर देना, चाहे लमसम की बात करूं या कोई और नया इन्वेस्टमेंट, न्यू इन्वेस्टर हो जो पैसा लगाना चाहते हैं। तो अब, अब ऐसा कौन सा फंड्स है, ऐसा कौन सा फंड्स है जिस समय आप जो मार्केट गिरा हुआ है, जिस समय आप कोरोना वायरस का इफेक्ट है, तो इस समय कौन से फंड्स आपको रिटर्न देंगे। देखो मैं आपको बुरे समय में अगर, अगर आपको कुछ 10 से 12% रिटर्न मिल जाए तो क्या ये बुरा है? मेरे को पता है कि आप इक्विटी इतना रिटर्न नहीं दे सकते हो। आप कोई भी इक्विटी में, जैसे इक्विटी फंड हो, जैसे कि आप मिड कैप की बात करो, स्मॉल कैप फंड की बात करो, जो वो अपने अच्छे टाइम में जो रिटर्न दे के जाता है ऑलमोस्ट 22 से 24%, वो रिटर्न आपको नहीं मिल सकता है। लेकिन जो मैं आज फंड्स की बात करूँगा उसमें आप 12 से 15% ऑन द एवरेज आप रिटर्न ले सकते हो और आप सेफ इन मोड में आपका पैसा सुरक्षित भी रहेगा और कुछ ना कुछ रिटर्न मिलता जाएगा। जब मार्केट का एक आपको लेवल मिल जाएगा, जहां पर सेंसेक्स और निफ्टी आप देखोगे कि यहां से अब एक लेवल मिल गया, तो वहां से आप उस पैसे को निकाल के आप इक्विटी फंड में, जो इक्विटी फंड ओरिएंटेड जो MUTUAL FUND है उसमें आप डाल सकते हो। तो अब कौन से ऐसे फंड्स हैं जिसमें आपको सबसे ज़्यादा रिटर्न देखने को मिलेंगे? देखो मैं गोल्ड फंड्स की बात कर रहा हूँ, मैं आपके सामने ऐसे ऐसे गोल्ड फंड लेके आता हूँ आऊँगा जो आपको रिटर्न बहुत अच्छा दे रहे हैं और अभी के टाइम के लिए कुछ एक महीनों के लिए आप इसमें पैसा लगा सकते हैं, आप कुछ पैसा इसमें जोड़ सकते हैं, रिटर्न भी आपको बहुत अच्छा मिलने का है। मैंने पहले भी बताया था इस फंड्स के बारे में, लेकिन अब आजकल हो क्या रहा है कि कई लोग मेरे से पूछ रहे हैं कोई ऐसा फंड्स बता दो जिसमें रिटर्न ले ले, कोई ऐसा फंड बता दो जिसमें कुछ पैसा बन जाए। देखो आज के टाइम में MUTUAL FUND जो है, इक्विटी बेस्ड ओरिएंटेड जो MUTUAL FUND है, उसमें रिटर्न लेना तो बहुत मुश्किल है। जो मार्केट में भारी गिरावट है, आप अगर अपना पैसा लगा रहे हो तो नुकसान ही ले रहे हो, आप इससे पॉजिटिव रिस्पॉन्स नहीं देखने को मिलेगा आपको। तो आपके सामने जो मैं कुछ एक गोल्ड फंड लेके आया हूँ जिसमें रिटर्न के मामले में आप कुछ दिन के लिए पैसा इसमें लगा सकते हैं, आपको 10 से 12% या 5% 8% कुछ भी रिटर्न मिल जाए, आपका पैसा सुरक्षित रहेगा। और जैसे ही आप देखोगे कि यहाँ इक्विटी में जो मार्केट अच्छा हो रखा है तो आप पैसा फिर उधर लगा। यहाँ पे देख सकते हो SBI gold fund direct plan growth की बात करूँ तो यहाँ पे जो तीन महीने का रिटर्न है ऑलमोस्ट देख सकते हो कि 11 से 12 परसेंट का रिटर्न है, छः महीने का रिटर्न 14 से 15 परसेंट का है, एक साल का रिटर्न 32 से 33 परसेंट का है और तीन साल का 13 से 14 परसेंट का रिटर्न है। रिटर्न अच्छा है, दो से तीन महीने में अगर आपको 10 से 11 परसेंट का रिटर्न मिल रहा है तो काफ़ी अच्छा है। वहीं पर Aditya Birla Sun Life gold fund direct plan growth की बात करूँ, यहाँ भी आप देखो तीन महीने में आठ से नौ परसेंट का रिटर्न है, छः महीने में दस से ग्यारह परसेंट का रिटर्न है, एक साल में अट्ठाईस से ऑलमोस्ट को अट्ठाईस परसेंट के ऊपर देखने को मिला है और तीन साल में ग्यारह परसेंट का रिटर्न है। यहाँ भी देख सकते हो आपको गोल्ड फंड ने शॉर्ट पीरियड में ऑलमोस्ट कहें तो तीन महीने छः महीने में आपको एक अच्छा रिस्पॉन्स दे रहा है। वहीं पर अगर एक्सिस गोल्ड फंड की बात करें तो यहाँ भी आप देख सकते हो तीन महीने में सात से आठ परसेंट का रिटर्न है, आठ से नौ परसेंट का रिटर्न छः महीने में और सत्ताईस से अट्ठाईस परसेंट का रिटर्न एक साल के अंदर और वहीं दस से ग्यारह परसेंट का जो रिटर्न है वो तीन साल में आपको गोल्ड फंड से रिटर्न मिल ही रहा है। अगर हम आईडीबीआई गोल्ड फंड की बात करें छः से सात परसेंट का रिटर्न तीन तीन महीने में, चार से ऊपर रिटर्न जो देखा गया, चार परसेंट से जो ऊपर रिटर्न देखा गया छः महीने के अंदर, छब्बीस से सत्ताईस परसेंट का रिटर्न एक साल के अंदर और दस से ग्यारह परसेंट का रिटर्न तीन साल के अंदर देखा गया। तो आप देख सकते हो इन सारे गोल्ड फंड में रिटर्न कैसा है। इन्वेस्को इंडिया गोल्ड फंड की बात करें, ये भी सात से आठ परसेंट का रिटर्न ऑलमोस्ट तीन महीने के अंदर, नौ से दस परसेंट का रिटर्न छः महीने के अंदर, यहाँ एक साल का रिटर्न छब्बीस से सत्ताईस परसेंट है, तीन साल का रिटर्न दस से ग्यारह परसेंट है। चलो नेक्स्ट जो गोल्ड फंड है वो ICICI Prudential regular gold fund की बात करते हैं, सात से आठ परसेंट का रिटर्न तीन महीने के अंदर, छः महीने का नौ से दस परसेंट, छब्बीस से सत्ताईस परसेंट का रिटर्न एक साल में, और वहीं अगर हम बात करें लंबे समय के लिए तो तीन साल में दस से ग्यारह परसेंट का रिटर्न किया। कोटक गोल्ड फंड की बात करते हैं, चार से पाँच परसेंट के बीच में ये तीन महीने के अंदर, पाँच से छः परसेंट के बीच में छः महीने के अंदर, और वहीं एक साल में पच्चीस परसेंट के राउंड रिटर्न देखने को मिला है। दस से ग्यारह परसेंट का रिटर्न तीन साल के अंदर देखने को मिला है। निप्पॉन इंडिया गोल्ड फंड की बात करते हैं, यहाँ भी चार से पाँच परसेंट का रिटर्न है तीन महीने के अंदर, छः महीने में रिटर्न देखें तो छः परसेंट के राउंड है, और अगर वहीं एक साल का रिटर्न देखें तो तेईस से चौबीस परसेंट का रिटर्न है, दस परसेंट का रिटर्न आपको तीन साल के अंदर ये फंड दे रहा है। चलिए जो नेक्स्ट फंड है quantum gold saving fund direct plan की बात करते हैं, तीन से चार परसेंट तीन महीने के अंदर, छः महीने के अंदर आपको देखने को मिल रहा है छः परसेंट के राउंड, यहीं पे तेईस परसेंट का रिटर्न है एक साल के अंदर और तीन साल में नौ से दस परसेंट का रिटर्न है। तो आप देख सकते हो अगर एक साल का भी रिटर्न देखें तो बहुत ही स्ट्रांग रिटर्न है जो स्मॉल के फंड से आपको देखने को मिलता है। लेकिन अगर हम दो से तीन महीने भी पैसा रखते हैं तो आपका पॉजिटिव रिस्पांस देखने को मिल रहा है। देखो अगर तीन महीने की रिटर्न की बात करें तो ऐसे ऐसे फंड्स भी हैं एसबीआई के जो ग्यारह से बारह परसेंट का रिटर्न दे रहे हैं, जो कि आप लार्ज कैप में चले जाओगे, ब्लू चिप फंड्स में चले जाओगे तो आपको एक साल में इतना रिटर्न मिलता है। यहाँ आपको ग्यारह से बारह परसेंट का तीन महीने के अंदर मिलता है और चौदह परसेंट जो रिटर्न देख रहे हो वो छः महीने के अंदर। तो कुछ एक महीने के पैसे अगर आप इसमें लगा भी देते हो तो आपको कुछ एक रिटर्न मिल जाएगा, पॉजिटिव रहोगे दिमाग आपका टेंशन फ्री रहेगा, क्योंकि देखो अगर आप अभी इक्विटी ओरिएंटेड MUTUAL FUND में पैसा डाल रहे हो, आप आज पैसा डालो कल आपका नुकसान दिखने लगेगा। तो ऐसे फंड्स में शॉर्ट टाइम के लिए आप इन्वेस्ट कर सकते हो और अपना पैसा सुरक्षित रख सकते हो, उसके साथ ही साथ रिटर्न ले सकते हो। फंड्स बहुत हैं, आपको रिटर्न लेने के लिए फंड्स बहुत हैं, लेकिन सुरक्षित और सेफ फंड्स कौन-कौन से हैं आज के टाइम में ये देखना बहुत ज़रूरी है। मैं पूरा रिसर्च कर चुका हूँ, लार्ज कैप हो, मिड कैप हो, स्मॉल कैप हो, मल्टी कैप हो, हाइब्रिड फंड हो, कोई भी फंड्स उठा के देख लो, आप में आप देखोगे कि किसी में पॉजिटिव रिस्पॉन्स नहीं दिख रहा है। कई ऐसे फंड्स हैं जो पाँच पाँच साल तक नेगेटिव रिटर्न दिखा रहे हैं, जो ये तीन से चार महीने का रिटर्न जो नेगेटिव और स्टॉक मार्केट निफ्टी का जो नेगेटिव परफॉर्मेंस रहा है उसके चलते। तो इस टाइम में आप अपना पैसा अपने गोल्ड फंड में डाल दें। कुछ दिन की बात है, कुछ महीनों की बात है, आपका पैसा वहाँ सुरक्षित रहता है और दो से दस परसेंट का रिटर्न भी ले लोगे और जैसे ही मार्केट इधर स्टेबल होता है वो पैसा इसमें डाल दे। अगर आपका एक परसेंट भी नुकसान होगा तो वो मेरे लिए बहुत बुरा होगा, क्योंकि मैं नहीं चाहता कि किसी का भी एक परसेंट का नुकसान हो। अभी यही सही टाइम यही है कि इधर पैसा लगाएं, मार्केट सही हो तो इधर पैसा कर दें। देखो ये वीडियो कैसा लगा आप ज़रूर बताएं। कुछ एक इन्फॉर्मेशन अगर मैं मिस कर गया हूँ, अगर कोई एक ऐसा इन्फॉर्मेशन है जो आपको रिक्वायरमेंट है तो आप कमेंट बॉक्स में आके क्वेरी को जनरेट कर सकते हो। कुछ भी पूछ सकते हो, चाहे वो फाइनेंशियल प्रोडक्ट कोई भी हो, इन्वेस्टमेंट स्ट्रैटेजी हो, कुछ भी हो, पोर्टफोलियो से रिलेटेड हो, mutual fund, stock market, IPO, कोई भी क्वेरी हो आप कमेंट बॉक्स में आके अपना क्वेरी जनरेट कर सकते हो। ये वीडियो कैसा लगा ये भी बताएं। आने वाले टाइम में मैं बहुत सारी वीडियो लेके आऊँगा, लेकिन एक हम्बल रिक्वेस्ट, अभी तक चैनल को नहीं किया सब्सक्राइब, लाइक और शेयर तो अभी करें। फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।